बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बनाएंगे Box प्लाज़ो का बहुत ही खूबसूरत डिसेंट डिज़ाइन। ये डिज़ाइन Box प्लाज़ो के अलावा कैपरी के ऊपर भी आप बना सकते हैं और साथ साथ हम इस Box प्लाज़ो की कटिंग, प्लाज़ो में से बचा हुआ फैब्रिक है। इस फैब्रिक की इस तरह से जो लेंथ है सिक्स पॉइंट फाइव इंच है और जो विड्थ है इस फैब्रिक की ट्वेंटी फाइव इंच है, ठीक है। और इस फैब्रिक की बैक साइड पे पेपर पेस्टिंग कर ली है, ठीक है। अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग नहीं है तो विदाउट पेपर पेस्टिंग भी आप ये डिज़ाइन बना सकते हैं। सो, अब इस तरह से पेपर पेस्टिंग के ऊपर हम तिरछी लाइनें ड्रॉ करेंगे। पौने एक इंच के मार्जिन से मैं अंदाजे से ड्रॉ कर ली कर रही हूँ इसके ऊपर लाइंस। सो इस तरह से हमने तिरछी लाइंस ड्रॉ कर ली हैं इस फैब्रिक की बैक साइड पर। अब ये मेरे पास एंकर का थ्रेड है, सो इसे मैं बोबिन में इस तरह से फिल कर लूँगी और बोबिन को इस तरह से बोबिन बॉक्स में हम डाल लेंगे और मशीन में लगा लेंगे। और इस तरह से फिर हम इसके ऊपर सिलाइयाँ लगा लेंगे। फैब्रिक को हम डाउन साइड पे रखेंगे, बोबिन वाली साइड पे रखेंगे। इसके ऊपर मैंने साटी नलकी लगाई है। सो इस तरह से मैंने इसके ऊपर तिरछी जो सिलाइयाँ वो लगा ली हैं एंकर के थ्रेड के साथ। अब हम इस फैब्रिक को डबल फोल्ड कर लेंगे और प्रेस कर लेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद बिल्कुल इसी तरह से सेंटर से हम कंप्लीट इसी तरह से सारे फैब्रिक को कटिंग कर लेंगे। अब इन दोनों को सेपरेट कर लिया मैंने। अब ये मैंने कार्ड लिया, ये रफ़ कार्ड है मेरे पास, ठीक है। इसे मैं डबल फोल्ड करूँगी इस तरह से। इसके ऊपर सबसे पहले हम एक पैटर्न कटिंग करेंगे। डबल फोल्ड करने के बाद इस तरह से हम मार्किंग करेंगे पौने एक इंच पर। इस तरह से पौने एक इंच पे हम मार्किंग कर लेंगे, ठीक है। और इस साइड लेंथ में हम मार्किंग करेंगे सवा एक इंच पर इस तरह से। और मार्किंग करने के बाद इस तरह से इसके ऊपर हम तिरछी लाइन ड्रॉ करेंगे और एक वी हम कटिंग कर लेंगे। इस तरह से हमने इसे कटिंग कर ली है। कटिंग होने के बाद इसकी जो लेंथ है वो हो जाएगी इस तरह से, जो वीथ है वो हो जाएगी पौने दो इंच और जो लेंथ है वो सवा एक इंच है। अब हम कैनवस पेपर ले लेंगे। ये मेरे पास कैनवस पेपर है। इस कैनवस पेपर की इस तरह से जो लेंथ है वो है फोर इंच टू पॉइंट और जो वीथ है इस कैनवस पेपर की वो ट्वेंटी सेवन इंच है, ठीक है। ये मैंने trouser का जो फैब्रिक है जिसके ऊपर हमने सिलाइयाँ लगाई उससे मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा ये कैनवस पेपर लिया है। इसे हम फोर फोल्ड करेंगे, ठीक है। डबल फोल्ड करने के बाद फोर फोल्ड कर लेंगे और इस तरह से जो ओपन साइड है इस साइड से हम हाफ इंच के मार्जिन से लाइन ड्रॉ कर लेंगे। कंप्लीट हमने इस तरह से लाइन ड्रॉ कर ली है। अब जो फोल्डिंग वाली साइड है इस साइड से हम इसे ड्रॉ करना स्टार्ट करेंगे। पैटर्न लेंगे, सबसे पहले हम डबल फोल्ड करेंगे, इस तरह से हम सिंगल ड्रॉ कर लेंगे, ठीक है। बिल्कुल सेंटर में हम ड्रॉ करेंगे कैनवस पेपर के जहाँ से हमने इसे फोल्ड किया है और फिर इस पैटर्न को इस तरह से हम खोलते हुए ड्रॉ करेंगे और इसी प्रोसीजर को फॉलो करते हुए हम कंप्लीट इसी तरह से इस कैनवस पेपर के ऊपर इसे हम ड्रॉ कर लेंगे। सो इस तरह से हमने इसे ड्रॉ कर लिए।
ठीक है, कंप्लीट हमने इसी तरह से इसे ड्रॉ कर लिया। ड्रॉ करने के बाद अब हम इसे इसी आउटलाइन के ऊपर कटिंग कर लेंगे कंप्लीट। ठीक है, इस तरह से हम इसे कटिंग कर लेंगे। और ये मैं जो मैंने कट वर्क कटिंग की है, ये मैंने trouser के प्लाजो के वन साइड का जो पंच है, बॉटम है, ठीक है, उसके लिए मैंने दो ये कट वर्क कटिंग की है। अब हम इन्हें पेस्ट करेंगे, फैब्रिक लेंगे। मेरे पास फैब्रिक है जिसके ऊपर हमने सिलाइयाँ लगाई थी, इसकी बैक साइड पे हम इसे प्रेस की मदद से पेस्ट करेंगे और किनारे वाली साइड से थोड़ा सा फैब्रिक छोड़ देंगे। इसे हम फोल्ड करेंगे प्रेस की मदद से। इसे हमने स्टिच नहीं करना, जस्ट हमने इसे प्रेस की मदद से फोल्ड कर लेना है। अब हम एक और फैब्रिक लेंगे, बिल्कुल इसी बराबर का एक सिंपल सादा फैब्रिक ले लेंगे प्लाजो का। ठीक है, मैंने एक और फैब्रिक लिया है। अब इससे इस फैब्रिक को इसके ऊपर रखेंगे और अच्छे से हम पिन अप करेंगे और किनारे वाली साइड से थोड़ा सा एक्स्ट्रा फैब्रिक लेंगे। ठीक है, इस तरह से फैब्रिक रख के हमने पिन अप कर लिया और फिर हम इसी तरह से इस कट वर्क की आउटलाइन के साथ साथ हम इसी तरह से इसे स्टिच करेंगे। सो इसी तरह से कंप्लीट हम इसी तरह से इसे स्टिच कर लेंगे। अगर आप नए तो मेरे चैनल को प्लीज़ ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को भी ज़रूर लाइक और शेयर कीजिएगा। सो इस तरह से स्टिच कर ली है। स्टिच करने के बाद थोड़ा सा फैब्रिक छोड़ के बाकी फैब्रिक को हम कटिंग कर लेंगे। फिर सेंटर में हम छोटे छोटे से कट्स लगा लेंगे और फिर राइट साइड पे इस तरह से हम इसे टर्न कर लेंगे। सो इस तरह से टर्न कर लिए। टर्न करने के बाद इस तरह से प्रेस कर लिए और बैक साइड वाला जो फैब्रिक है इसे इस तरह से इसके ऊपर रखेंगे, प्रेस करेंगे और इसे भी हम बराबर रखते हुए फोल्ड कर लेंगे। ठीक है, इस तरह से बराबर रखते हुए हम फोल्ड करेंगे। सो ये मैंने प्रेस करके दोनों किनारों का जो फैब्रिक है इसके सेंटर में मैंने फोल्ड कर लिया प्रेस की मदद से। ठीक है कि बराबर फोल्ड हो चुका है। अब हम लेस लेंगे। ये मेरे पास जॉइंट लेस है, तो इस लेस को मैं, ठीक है, इन्हें हम इस तरह से जो किनारे हैं इस कट वर्क के सेंटर में रखकर हम स्टिच करेंगे। लेस का जो वन साइड का किनारा है इन किनारों को इनके सेंटर कट वर्क के सेंटर में रखते हुए हम स्टिच करेंगे। दूसरी लेस ये सिंगल लेस है मेरे पास, इसे भी जॉइंट लेस की तरह हम इन कट वर्क के सेंटर में रखते हुए स्टिच करेंगे। ठीक है, अब हम इस तरह से एक कट वर्क के सेंटर में जॉइंट लेस को स्टिच कर लेंगे और दूसरे सेंटर में कट वर्क के सेंटर में हम सिंगल लेस को स्टिच करेंगे। सो इस तरह से हमने कट वर्क के दोनों किनारों के सेंटर में इन लेस को रखते हुए स्टिच कर ली है। ठीक है, इस तरह से हमने इन्हें स्टिच कर लिया दोनों किनारों वाली साइड पर। अब ये मेरे पास पर्ल्स हैं, तो इन पर्ल्स को अब हम इनके सेंटर में रखते हुए, इनके कटवर्क के सेंटर में रखते हुए स्टिच करेंगे। माशाल्लाह सभी बहुत एक्सपर्ट हैं और बहुत ही आसान है ये पर्ल स्टिच करना, तो सभी बहुत ही आसानी से स्टिच कर लेंगे। सो इस तरह से इनके किनारे में हमने रखते हुए इन पर्ल्स को सुई की मदद से स्टिच कर लिए। ठीक है, इस तरह से स्टिच कर लिया। बहुत ही ईजी है ये स्टिच करना।
ये मैंने प्लाज़ो के दोनों पाउचे के लिए इन कट वर्क को स्टिच कर लिया है। अब हम trouser लेंगे। ये प्लाज़ो है मेरे पास, तो ये इसके बॉटम वाली साइड है और अब बॉटम वाली साइड पे इस तरह से हम इस कट वर्क की बैक साइड को रखते हुए सेंटर लेस वाली साइड से रखते हुए हम इसे इसी तरह से स्टिच कर लेंगे। सो, इस तरह से फिर हम इसे कंप्लीट स्टिच करेंगे जॉइंट लेस वाली साइड से। पैच को बैक साइड से स्टिच करने के बाद इस तरह से राइट साइड पे सीधी साइड पे हम टर्न कर लेंगे और जो टॉप वाली stiching है इससे इस तरह से इसे भी हम स्टिच कर लेंगे बिल्कुल किनारे के साथ साथ। सो, स्टिच कर लिया हमने। ये जो हमने कट वर्क रेडी की है ये हमने 3.5 इंच के मार्जिन से रेडी की है और इस तरह से ये हमारा जो प्लाज़ो है कटिंग के साथ ये खूबसूरत सा ये डिज़ाइन भी रेडी हो चुका है। ठीक है, ये मैंने प्लाज़ो के लिए डिज़ाइन रेडी किया है क्योंकि जो प्लाज़ो का जो बॉटम होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, तो ये बहुत ही आसानी से स्टिच हो जाएगा। बहुत ही खूबसूरत डिसेंट डिज़ाइन है। अल्लाह हाफिज़।